बॉक्स ऑफिस पर The Kerala Story काफ़ी धूम मचा रही है और ये फिल्म लोगों को काफ़ी पसंद भी आ रही है और इस फिल्म में लीड एक्ट्रेस पर काम कर रही Adah Sharma की काफ़ी तारीफ भी की जा रही है। Adah Sharma ने इस फिल्म में एक हिंदू लड़की का किरदार निभाया जो कि अपने धर्म को कन्वर्ट करके मुस्लिम बन जाती है। So hey everyone, welcome to this channel. तो आज हम बात करेंगे बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड एक्ट्रेस और मॉडल Adah Sharma के बारे में, जिनके बारे में ज़्यादा बात तो नहीं होती है लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड एक्ट्रेस है। Adah Sharma ने इससे पहले भी काफ़ी फिल्में कर चुकी हैं लेकिन उन्हें इतनी पहचान नहीं मिली जितनी पहचान The Kerala Story से मिली है। Adah Sharma इससे पहले बॉलीवुड, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ फिल्मों में भी काम कर चुकी है। Adah Sharma का जन्म 1992 को मुंबई, महाराष्ट्र में 11 मई को एक तमिल ब्राह्मण फैमिली में हुआ था। इनके पिताजी का नाम एस एस शर्मा था जो कि मर्चेंट नेवी में एक कैप्टन रह चुके हैं। इनकी माता का नाम शीला शर्मा है जो कि प्रोफेशन से एक क्लासिकल डांसर है। Adah Sharma अपनी पेरेंट्स की इकलौती संतान है। Adah Sharma की माँ मलयाली थी और उनके पिता तमिल के रहने वाले हैं। अदा के पैदा होने से पहले ही इनके पेरेंट्स मुंबई शिफ्ट हो चुके थे। इनका पूरा परिवार केरल के पलक्कड़ से बिलोंग करता है। Adah Sharma ने अपनी स्कूल की पढ़ाई मुंबई के किसी प्राइवेट स्कूल से की। इसके बाद इसके बाद इन्हें क्लास 10 से ही एक एक्ट्रेस बनने का ख्याल आने लगा। तब से उन्होंने ये फैसला लिया था कि वो एक्ट्रेस ही बनेंगी। वैसे तो उनका मन फिर भी पढ़ाई में नहीं लगता था, वो अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ना चाहती थी, पर उनके पेरेंट्स ने उन्हें इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी। इसके बाद उन्होंने सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीट की। फिर उसके बाद मुंबई के एक नटराज गोपी कथक डांस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई कथक से पूरी की। वैसे तो अदा को हम Adah Sharma के नेम से जानते हैं, लेकिन बहुत कम ही लोगों को पता है कि ये उनका रियल नेम नहीं है। Adah Sharma ने अपने रियल नेम के बारे में एक इंटरव्यू में रिवील किया था कि उनका रियल नेम चामुंडेश्वरी अय्यर है, जिसे उन्होंने चेंज करवा के Adah Sharma करवा लिया था। और अपने नेम को चेंज करवाने का रीज़न अदा ये बताती हैं कि उनका जो रियल नेम है चामुंडेश्वरी अय्यर, ये काफ़ी ज़्यादा लंबा और डिफिकल्ट नेम है और काफ़ी लोग इसे सही से प्रोनाउंस नहीं कर पाते हैं, इसीलिए उन्होंने अपना नाम छोटा करवा कर Adah Sharma करवा लिया था। Adah Sharma एक्टिंग तो करना चाहती थी, लेकिन उन्हें पहला रोल मिलने में काफ़ी समय लग गया। अदा ने कई सारे ऑडिशंस दिए, लेकिन उनके कर्ली बालों की वजह से कास्टिंग डायरेक्टर को ऐसा लगता था जैसे उनकी उम्र रोल के लिए काफ़ी कम है। अदा के काफ़ी सारे ऑडिशंस देने के बाद उन्हें उनका पहला ब्रेक बॉलीवुड में फिल्म 1920 में मिला। ये फिल्म साल 2009 में आई थी और एक हॉरर मूवी थी। इस फिल्म में इनकी अदाकारी को काफ़ी सराहा गया था और ये फिल्म एक मैसिव हिट रही थी। इस फिल्म के बाद धीरे धीरे करके अदा को काफ़ी सारे काफ़ी सारे फिल्में मिलती गई और वो आगे बढ़ती गई। Adah Sharma ने अपने करियर की शुरुआत बॉलीवुड फिल्म से ही की थी और ये मुंबई में ही पली बढ़ी हैं, लेकिन फिर भी अक्सर लोग कहते हैं कि ये साउथ फिल्म इंडस्ट्री की एक्ट्रेस है। अदा ने काफ़ी सारी बॉलीवुड फिल्में दी हैं, जैसे कि साल 2009 में आई 1920, 2011 में आई फिल्म, फिर 2013 की बॉलीवुड फिल्म हम हैं राही कार के। इसके बाद 2014 में उनकी तेलुगु फिल्म हार्ट अटैक और बॉलीवुड फिल्म हंसी तो फंसी आई थी। उसके बाद 2015 में अदा तीन फिल्मों में नजर आई थी।
सन ऑफ सत्यमूर्ति जो कि तेलुगु मूवी थी, राणा विक्रम जो कि कन्नड़ मूवी थी और Subramanyam for sale Telugu movie. इसके बाद 2017 में इनकी तेलुगु फिल्म गरम खसनम और तमिल फिल्म इद्दू नामा अलू आई थी। साल 2017 में इनकी हिंदी फिल्म कमांडो 2 आई थी, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गई थी। साल 2019 में ये चार फिल्मों में नजर आई थी, चार्ली चैपलिन, काल्की, बाईपास रोड और कमांडो 3। साल 2023 में ये दो फिल्मों में नजर आई। पहले फिल्म सेल्फी थी जो फ्लॉप रही और दूसरी फिल्म The Kerala Story है जो इन दिनों काफी ज्यादा ट्रेंड में है। Adah Sharma ने फिल्मों के साथ ही कुछ वेब सीरीज भी की हैं। Adah Sharma अभी तक पांच वेब सीरीज में नजर आ चुकी हैं, जैसे कि पुकार, द हॉलीडे, पति पत्नी और पंगा, ऐसा वैसा प्यार, मीट क्यूट। आज के टाइम पे Adah Sharma एक काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल एक्टर हैं और इसी के साथ साथ उनकी नेटवर्थ 10 करोड़ के अराउंड है। और फिल्म और वेब सीरीज़ के अलग हटके अदा काफ़ी सारे ब्रांड वर्क भी करती हैं अपने सोशल मीडिया पे, जो कि उनकी इनकम का एक प्राइम सोर्स है। Adah Sharma ने धीरे धीरे ही सही लेकिन इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाई है। जो सपना उन्होंने क्लास 10 में देखा था उसे उन्होंने पूरा कर लिया है। उनकी फिल्म The Kerala Story में उनकी एक्टिंग की काफ़ी तारीफ की जा रही है and no doubt Adah Sharma एक काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड एक्ट्रेस है और आगे भी हमें उनकी और भी अच्छी अच्छी फिल्में देखने को मिल सकती हैं। सो या दैट्स इट। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं और अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करें एंड इसे और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट video में। Thank you for coming.